हाई फ्रिंट्स नमस्ते गेमचर और वेलकम बैक टो माई चैनल आज मैं आपसे शेयर काने वाली हूँ पीडियर हैक्स तो गाइस ये वीडियो में मैं आपके साथ हैक्स भी शेयर करूंगी और कुछ टिप्स भी शेयर करूंगी और हाँ अगर आप टीनेजर्स होना तो ये म new Calowert वीडियो अपके लिए बहुत ही हैस्फोर रहेगा तो कहाइस वीडियो अच्छा लग है तो वीडियो पर लाइक कर देना क्योंकि मुझे पता चलता है कि आप लोगों को वीडियो अच्छा लग रहा है तो लाइक करना बिल्कुल भी जबलना तो चलिए वीडियो स् इतना पेट दर्द होता है, कुछ काम करने का मन भी नहीं करता है, किसी का भी फोन आए, किसी दोस्त का फोन आए, तो बीना बात के किसी बात पे भी गुस्सा आजाता है, दिमाग बहुत ही चीड़ा हो जाता है, तो गाइस क्या आपके साथ भी ऐसा होता है, क्या अगर होता ह तो टेंशन देनी की जरुवत नहीं है तो उसके लिए आपको चाहिए एक बनाना और चोकलेट और दोस्तो इसे हमें खाना है आप एक बनाना खा लिजी और दू-तीन चोकलेट खा लिजी ऐसी छोटी-छोटी होतो तो गाइस बनाना में मेगनेशियम, पोटेशियम और फाइबर होता है जो हमारे पेट दर्द को भी आराम देता है और उसके साथ हमारा जो मूर खराब हो जाता है उसे भी अच्छा कर देता है इससे हमारे जो मसल्स होते है वो रिलेक्स फिल करते है और चॉकलेट भी हमारे मूर को light बनाने में help करती है और जो गुस्सा आता है उसे control करती है अगर आपको जबी भी ये पेट दर्द की problem या फिर ये गुस्से वाली problem हो ना तो आप बनाना and चॉकलेट खा लीजिए पीरियर्स का जो पहला दिन होता है ना उस दिन तो बहुत ही ज्यादा bleeding होता है तो उसके कारण पैट तो खराब होता है ये साथ में underwear भी खराब हो जाता है तो आपको ऐसी वाली अंडरवेर नहीं पहनी है जिसका ये नीचे वाला जो पार्ट होता है वो बहुत ही छोटा होत होता है तो उसके कारण क्या होता है कि जब भी ब्लड फ्लो जादा हो जाता है ना तो ये खराब हो जाता है तो आपको ऐसी वाली अंडरवेर नीचे वाला पार्ट थोड़ा ब्रॉड होता है तो उससे आपकी अंडरवेर खराब भी नहीं होगी और पैट भी अच्छी तर होता है पहले दिन तो ठोगाइस आपको क्या करना है आपको आपका जो नॉर्मल आप जो भी पैड यूनिज करते हैं वह पैड लेना है और पैड के ऊपर आपको टीशू पेपर से इस सिक्योर करना है जो कीचेन-वाले जो टीशू होता है तो देखिए यह कुछ इस प्रकार तो गाइस यह बहुत ही comfortable भी लगेगी और आपका जो पैड है ना वो long time तक चलेगा जल्दी गंदा नहीं होगा तो यह वाला hack आप जरू ट्राइक करें personally यह वाली problem मेरे साथ बहुत ही होती है जब periods का पहला या दूसरा दिन होता ना तो मुझे नीदी नहीं आती है जल्दी इपर से पेट दर्द करता है और नीद नहीं आती है तो यह वाली problem अगर आप भी face कर रहे है तो guys क्या करना है आपको lavender essential oil लेना है और इस तरह से इसके drops आपको पीलो पे apply कर देने जैसे मैं वीडियो में दिखा रही है उसी तरह से नीन की problem को चटकी में दूर करेगा साथ में अगर आपको कोई tension है उससे भी दूर करतेगा आपको बहुत ही अच्छी नीद आ जाएगी और हाँ guys जब भी आप सुबह में नाते हो ना तो नाने क पानी में भी lavender essential oil के थोड़े से drops आप एड़ कर लीजिए उससे अपकी पेट दर्द की problem भी दूर होगी और आप बहुत ही fresh फिल करोगे तो थंडा पानी तो हम सबको अच्छा लगता है जब तक हम थंडा पानी ना पिए ना तब तक हमें सुकून नहीं मिलता है तो दो ति नहीं यूज करें दोस्तों अब हम सीखने वाले है इजी वाले योगा इसके लिए आपको इस तरह से बैट जाना है जैसे में वीडियो में दिखा रहे हो ना गाइस उसी तरह से बैट जाना है और हाथ को एक दम टीले चोड़ देने मिलें आपका जो पूरा बदन है ना व से तीन बार जरूर करें अगर आपको पेट दर्द की बहुत ही ज्यादा प्रॉब्लेम हो रही है और आपके पास हीटिंग पैट जो बैग होता है वो नहीं है टेंशन लिनी की ज़रूरत नहीं है आपको सिफ थोड़ी सी दिवा की बत्ती जलानी है तो आपको एक वाटर से रखना है वरना आपकी स्किन जल सकती है तो गाइस यह आपकी जो पेट दर्द है उसकी प्रॉब्लेम को दूर करेगा आदे गंटे में आपका पेट दर्द छूमंतर हो जाएगा अब हम बनाने वाले है हरबल टी जो आपकी पेट दर्द की प्रॉब्लेम को दूर करेग उसके बाद जो tea bag है उसे इस तरह से deep करना है तो guys आपको इसे दो मीट तक रखना है इसमें जितने भी अच्छे अच्छे गुने ना वो पानी में mix हो जाएंगे उसके बाद आपको एक चमच honey add करना है तो ये हमारी herbal tea ready है तो ये पेट दर्द की problem को फटाफट दूर करेगी और याद रखे कि इसे दिन में एकी बार यूज़ करना है तो guys आप जब भी पैड को change करते हो तो वजाएना को wash करने के लिए क्या आप soap यूज़ करते हो बहुत लोग पैड को ऐसे dust bin में थ्रो कर देते हैं आप ऐसा करते हैं और बहुत लोग तो इसे toilet में भी डालतेते हैं तो guys ऐसा बिलकुल भी मत करें सबसे पहले तो पैड को आप इस तरह से roll करें उसके बाद एक newspaper ले ले और newspaper में भी आपको इस तरह से roll करना है उसके बाद आप इसे dust bin में डाल दीजिए ऐसा करने से bacteria भी नहीं फैलेंगे और घर में गंदी smell भी नहीं आएगी तो ये था मेरा आज का वीडियो और मैं आशा करती हूँ कि कुछ नए आपको ये वीडियो में जानने को मिला होगा तो गएस वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो पर लाइक ज़रू कर देना बहुत ही जल्दी मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ तब तक के लिए बाबाई and टेक केर